हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel the programming hub में। और आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे command prompt के कुछ और बेसिक कमांड्स। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को command prompt के कुछ कमांड्स के बारे में बताया था, जैसे कि copy con, C L S, D I R, type. तो उसी कमांड्स को हम लोग फिर आगे देखेंगे कि किस तरीके से हम आगे काम करेंगे। सबसे पहले हम command prompt को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे C M D and C M D लिखने के बाद में हम यहाँ पे command prompt को ओपन कर लेंगे। command prompt के आइकन पे यहाँ से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये command prompt हमारे सामने ओपन हो जाएगा। command prompt ओपन होने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये command prompt जो है ओपन हो चुका है। command prompt को ओपन करने का एक और तरीका है, उसके लिए पहले इस विंडो को हम बंद कर देते हैं, फिर यहाँ से विंडो के साथ आर बटन को प्रेस करते हैं। विंडो के साथ आर बटन को प्रेस करने के बाद सी एम डी लिख के ओके करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि command prompt का विंडो ओपन हो चुका है। सबसे पहले यहाँ पे सी एल एस command लिखेंगे ताकि ये जो स्क्रीन है वो साफ़ हो जाए। तो ये सी एल एस command आपने पिछली वीडियो में पढ़ा था। और चलिए एक एक करके हम पहले पिछली वीडियो में जो भी हमने पढ़ा था उनको रिकैप कर ले। जैसे डी I R से हमने पढ़ा था कि एक लिस्ट आता है और डी I R में हमने देखा कि यहाँ पे कुछ फाइल्स बना रखे थे हमने, जैसे 64 अमित नाम का एक फ़ाइल बनाया था, यहाँ पे 55 इंडिया नाम का एक फ़ाइल बनाया था। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर हम देख लेते हैं कि किस तरीके से उन फाइल को खोलते हैं। तो लिखेंगे टाइप और जिस फाइल को खोलना है उसका नाम देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो भी फाइल में लिख रखा था वो खुल गया है। उसी तरह से टाइप अमित लिखकर भी हम उस फाइल को ओपन कर सकते हैं। ओके, तो ये चार command हमने पढ़े थे कि डी I R से हम लिस्ट देख सकते हैं, सी एल एस से क्लियर कर सकते हैं, copy कॉन करके नया फाइल बना सकते हैं। तो copy कॉन मैंने चलिए आनंद नाम से एक फ़ाइल बनाया और इसके अंदर जो भी लिखना है वो लिख दिया आनंद में। This is my new file यहाँ पे लिख दिया और इट्स नेम इज़ आनंद. तो ऐसे कुछ भी लिख के और सेव करने के लिए मैंने बताया था कि एफ सिक्स बटन को प्रेस कर सकते हैं या फिर कंट्रोल के साथ जेड बटन को और एंटर करने से ये सेव हो जाता है। नेक्स्ट, अब हमें क्या करना है, टाइप करके उस फाइल को खोल के देखना है। तो ये सारे command जो है आपने पिछले वीडियो में सीखे थे कि टाइप कैसे करते हैं, सी एल एस, copy कॉन और डी I R का यूज़ कैसे करते हैं। ओके, तो आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ और कमांड्स को जानेंगे।
तो पहला command आज जो हमें सीखना है वो है आर ई एन। उससे पहले मैं एक बार लिस्ट देख लेता हूँ कि लिस्ट में कौन-कौन से फाइल है हमारे पास। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक अमित नाम से फाइल है, एक आनंद नाम से फाइल है और एक इंडिया नाम से फाइल है। ठीक है, तो अभी स्क्रीन को क्लियर कर देते हैं और मुझे इनका नाम चेंज करना है। तो मैंने लिखा यहाँ पे आर ई एन और पहले उस फाइल का नाम लिखेंगे जिसका नाम चेंज करना है। मैंने लिखा आनंद, आनंद का नाम चेंज करके मुझे राहुल रख देना है। ठीक है, तो ऐसे इस सिंटैक्स से क्या हुआ कि नाम चेंज हो गया। डी ए आर करके चेक करेंगे तो आनंद की जगह पे अब वो फाइल जो है राहुल के नाम से कन्वर्ट हो गई होगी। ओके, अब हम उसी तरीके से इनका भी नाम चेंज कर सकते हैं। लाइक चलिए सी एल एस किया, उसके बाद में यहाँ पे फिर से हमने लिखा आर ई एन इंडिया और इंडिया का नाम हमने यहाँ पे भारत रख दिया। तो जैसे ही हम एंटर करेंगे तो जो हमारे पास इंडिया नाम की फ़ाइल थी वो अब भारत में कन्वर्ट हो गई होगी। डी I R करके हम चेक कर सकते हैं या टाइप करके खोल के देख सकते हैं, ठीक है। डी I R करके हमने चेक किया यहाँ पे तो देखिए इंडिया वाली फ़ाइल जो है अब भारत नाम में कन्वर्ट हो चुकी है। और अगर हम इसको खोल के पढ़ेंगे तो हम उसमें आपका जो है वही कंटेंट होगा। अगेन हम rename भारत और इंडिया करेंगे तो फिर अब भारत वाला फाइल जो है अगेन इंडिया में कन्वर्ट हो जाएगा। डी I R करके चेक करेंगे वापस से इंडिया यहाँ पे बन चुकी है। तो आई होप कि आपको ये सब कुछ समझ में आ रहा होगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कुछ और command, जैसे कि नेक्स्ट command है copy का। copy से हम किसी भी फाइल का डुप्लीकेट तैयार कर सकते हैं। तो हमने लिखा copy और किसी एक फ़ाइल का नाम यहाँ पर देंगे जिस फाइल का हमें डुप्लीकेट तैयार करना है। पहले हम देख लेते हैं हमारे पास कौन-कौन से फाइल है। तो सपोज़ मुझे ये इंडिया वाले फाइल का एक डुप्लीकेट तैयार करना है, तो मुझे क्या करना है, इस इंडिया वाले फाइल का सेम डुप्लीकेट मुझे तैयार करना है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं copy लिखेंगे, copy के बाद में इंडिया लिखा और स्पेस देके भारत कर दिया। तो ये क्या होगा कि इंडिया वाला फाइल copy होके भारत एक नया फाइल बन जाएगा। मैसेज आ गया वन फाइल कॉपीड का, डी I R करके चेक करेंगे तो यहाँ देखिए इंडिया भी है भारत भी है, दोनों का जो कैरेक्टर है वो एकदम सेम है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और चलिए हम खोल के देख लेते हैं एक बार कि टाइप इंडिया किया तो सेम कंटेंट यहाँ पर आपको जो दिखाई दे रहा है वही सेम कंटेंट आपको दिखाई देगा भारत वाले फाइल में भी, टाइप भारत। तो यहाँ पर दोनों फाइल के कंटेंट एकदम सेम है, तो इससे ये क्लियर होता है कि दोनों एक दूसरे के डुप्लीकेट्स हैं। ओके, अब नेक्स्ट command जो है वो है, आ, एक काम करते हैं पहले अमित वाले फाइल को खोल के देखते हैं। My name is Amit Anand लिखा हुआ है यहाँ पे, और फिर आनंद वाले फाइल को भी खोल के हम यहाँ पे चेक करते हैं। तो देखिए, ओके गलत हो गया शायद, बिकॉज आनंद नाम का भी फाइल नहीं है मेरे पास, राहुल नाम का फाइल है, ठीक है। तो टाइप अमित करते हैं पहले तो ये फाइल खुल चुका है, टाइप राहुल करते हैं तो ये दूसरा फाइल खुल चुका है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, दोनों फाइल को कंबाइन करना है। कंबाइन करने के लिए भी हम जो command यूज़ करेंगे वो copy का command है, copy अमित प्लस राहुल, दोनों को जोड़ के एक नया फाइल फ्रेंड्स नाम का हम बना देंगे। तो क्या होगा कि ये दोनों में जो कंटेंट है ना वो एक फाइल में copy हो जाएंगे। डी I R करके देखेंगे तो हमारा यहाँ पे अमित वाला फाइल एंड राहुल वाला फाइल फ्रेंड वाले फाइल में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे कि फ्रेंड वाले फाइल को खोल के हम चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड वाले फाइल में दोनों का कंटेंट होगा, जो कि दो लाइन ऊपर के अमित वाले फाइल के हैं, एंड यहाँ पे अमित वाला फाइल खोल के देखिए दो लाइन ऊपर के हैं, और उसी तरह से राहुल वाला फाइल खोल के देखिए दो लाइन राहुल के हैं। तो दोनों को कंबाइन करके एक फ्रेंड नाम का फाइल हमने copy command की मदद से ही बनाया।
I hope it's clear. चलिए, तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर आ, नाम बदलना देख लिया, उसके बाद में हमने यहाँ पे कॉपी करना एक फ़ाइल को और मल्टीपल फाइल्स को भी देख लिया। अब आगे आते हैं डिलीट करने। तो डिलीट करने के लिए हमारे पास जो command है उसका नाम है डी ई एल। तो डी ई एल command हमने यहाँ पे लिखा और उसके बाद उससे पहले हम एक काम करते हैं, लिस्ट देख लेते हैं। लिस्ट में हमारे पास देखिए यहाँ पे बहुत सारे फाइल्स हो चुके हैं और लगभग यहाँ पे पाँच फाइल है हमारे पास और पाँच फाइल में हमें डिलीट करना है। तो एक एक करके आप डिलीट कर सकते हैं। मैंने लिखा डेल अमित और एंटर किया। यहाँ पे आप डी I R करके अगेन चेक कीजिएगा तो अमित वाला फाइल जो है वो डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप एक एक करके फाइल्स को भी डिलीट कर सकते हैं या फिर एक बार में मल्टीपल फाइल्स को भी आप डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मेरे पास यहाँ पर अभी डी I R करके चेक करेंगे तो देख लीजिए कि भारत नाम का फाइल है और फ्रेंड नाम का है, इंडिया नाम का फाइल है। तो एक काम करते हैं, डेल भारत लिखते हैं, स्पेस देकर इंडिया लिखते हैं, फिर स्पेस देकर राहुल लिखते हैं। तो ये तीन फाइल हमने क्या किया, एक बार में डेल में दे दिया। तो तीनों फाइल डिलीट हो गए होंगे। डी I R करके चेक करेंगे तो अब आपके पास केवल एक फाइल बचे हैं जिसका नाम है फ्रेंड। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। अब हम यहाँ पे सी एल एस करके इसको क्लियर कर देते हैं एंड फाइनली लास्ट में एक command है एग्जिट का, एग्जिट करके हम इसको बंद कर देते हैं। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो मिलेंगे आपसे जल्दी अगले वीडियो में। उससे पहले आपको मैं कुछ यहाँ पे टास्क दे दे रहा हूँ, जो टास्क आप चाहे तो अपने कंप्यूटर पे परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें कहा गया है कि आपको दो डिफरेंट फाइल्स बनाने हैं, फिर दूसरे क्वेश्चन में कहा गया है कि उनके नाम बदलने हैं, फिर एक का मतलब हर एक का हर एक फाइल का एक एक कॉपी आपको बनाना है, फिर यहाँ पे कंबाइन करना है सारे फाइल्स को साथ में और जो भी कॉपी किए हुए फाइल है ना उनको डिलीट कर देना है। ठीक है, तो कम से कम आपको पहले दो फाइल बनाने होंगे, फिर उनके नाम बदलने होंगे और फिर उसके बाद में उनका एक एक कॉपी बनाइए, उनको जोड़िए और जो कॉपी किए हुए फाइल थे उनको डिलीट कीजिए। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।